नमस्कार, क्लिपर 28 में आप सभी का स्वागत है, हमारे साथ आज मौझूद है निदली प्रत्याशी के रूप में तुलाराम रेलवानी जी, तो आईए हम इन से बात करते हैं कि आपकी चुनावी अहां मुख्य, मुद्दे क्या हैं, तो सर बताएंगे आपके मुख्य क्या ह मेरा मुख्य मुद्द्या है, बिलासफूर को सुन्दर शहर बनाना है, जैसा कि हमारे बिलासफूर में नियाधानी होते हुए भी, हमें आज तक एरोरम की सुईधाय नहीं मिल पाई, सुरेज की समस्या कई वर्सों से अभी तक नहीं पूरी हो पाई, जिससे कई माताओं बहनों के सुभा गुजड़ गए, कई बच्चों के माता-पिता की छाया नहीं रही, सिमस्य में भी आए दिन गड़वरी के कारण, आम आदमी का इलाज सही नहीं होने के कारण मोते हो चुकी है, इसलिए यह बिलासफूर हम सब का है, इसे हमें सब मिलकर बहुत सुन्दर बनाना है, जैसा कि मैं कुछ दुनों से प्रचार में था, तो कई लोगों कोई द्वारा हमारे बिलासफूर को खोदापूर कहा जा रहा था, यह मुझ से सहा नहीं जा रहा था, मैंने सोचा चुनाओ लड़कर अगर आप लोगों के आसिवात से मैं बिलासफूर का विधायक बना, तो मैं बिलासफूर को बड़े शहरों की गिंती में ला के आगे रखूंगा, आज अगर हम रायपूर की तुलना में बिलासफूर को खड़ा करें, तो हमारे शहर गाउं बन कर रहे गया है, मुझे नहीं कहना चाहिए, लेकिन बिलासफूर में और कई समस्या हैं, जैसा कि जहां जहां देखो, आधे रोड बने हैं, आधे रोड नहीं बने हैं, जिससे आम नागरिकों का रोज नगने रोज दुरखटना होती है, इसलिए मैंने सोचा, चुनाव लड़कर बिलासफूर को सुन्दर बना सकूँ.